आज की वीडियो में हम बात करेंगे भारत परमाणु संपन्न देश कब और कैसे बना, परमाणु संपन्न होना भारत के लिए किस तरीके से लाभदायक है। 18 मई 1974 के दिन ही rajsthan के pokhran में परमाणु परीक्षण करके भारत दुनिया का छठा परमाणु शक्ति संपन्न देश बना। इस परमाणु परीक्षण गोपनीय अभियान का नाम स्माइलिंग बुद्धा यानी मुस्कुराते बुद्ध रखा गया था। भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र यानी बार्क के डॉक्टर राजा रमन्ना ने इस अभियान का नेतृत्व किया था। इस परमाणु अभियान की सफलता को इससे ही आंका जा सकता है कि अमेरिका जैसी महाशक्ति को भी इसकी भनक तक नहीं लग पाई थी। उसी समय अमेरिका ने एक नियम बनाया था सीटीबीटी। इस नियम के तहत कोई भी व्यक्ति परमाणु बम परीक्षण नहीं कर सकता था, लेकिन भारत ने इस नियम को नहीं माना और परमाणु परीक्षण में सफलता हासिल की। जिस समय भारत परमाणु संपन्न देश बना उस वक्त भारत के प्रधानमंत्री Atal Bihari Vajpayee थे। परमाणु परीक्षण टीम का हिस्सा रहे एपीजे अब्दुल कलाम ने उन्नीस सौ अट्ठानवे में भारत के दूसरे परमाणु परीक्षण अभियान का नेतृत्व किया था। भारत का परमाणु संपन्न देश होने के कारण ही आज कोई भी देश भारत से युद्ध करने की हिम्मत भी नहीं करता है। अगर भारत परमाणु संपन्न देश नहीं बना होता तो भारत की सीमाओं का एक बड़ा हिस्सा चीन और पाकिस्तान जैसे देशों द्वारा कब्जा कर लिया जाता। भारत को चीन और पाकिस्तान की सभी शर्तों को मानना पड़ता। बिना परमाणु बम के 1999 का कारगिल युद्ध भी भारत नहीं जीत पाता। इसलिए परमाणु बम शक्ति हासिल करना भारत के लिए बहुत ज़रूरी हो गया था। देश की सामुद्रिक सीमा की सुरक्षा भी परमाणु पनडुब्बी ही करती है। भारत की विद्युत का एक बहुत बड़ा हिस्सा परमाणु बम से ही पूरा किया जाता है।